नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा तीन हिंदी की पाठ्यपुस्तक का पाठ नंबर एक, कक्कू। इस पाठ में हम एक बच्चे के बारे में कविता पाठ करने वाले हैं, जिसका नाम कक्कू है। वैसे तो कोयल को भी प्यार से हम कक्कू ही बुलाते हैं, लेकिन कक्कू कोयल से एकदम ही अलग है। चलिए कक्कू के बारे में पढ़ते हैं और जानते हैं कि ये कक्कू कोयल चिड़िया से कैसे कैसे अलग है। सबसे पहले हम थोड़ा कोयल के बारे में बात करते हैं। कोयल के बारे में तो बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा और बहुत सारे बच्चे जानते भी होंगे। कोयल बहुत मीठा गाती है। ज़्यादातर हमें गर्मियों के मौसम में कोयल की मीठी मीठी आवाज़ सुनाई देती है। मीठी आवाज़ का मतलब जो सुनने में बहुत अच्छी लगती है, एकदम सुरीली आवाज़। कोयल की आवाज़ कैसी होती है? तो चलिए देखते हैं क्या कक्कू भी ऐसा ही है। नाम है उसका कक्कू। इस बच्चे का नाम कक्कू है। कक्कू माने कोयल होता। कोयल चिड़िया को भी हम शॉर्ट फॉर्म में या फिर प्यार से कक्कू ही बोलते हैं। लेकिन ये तो दिन भर रोता, लेकिन ये बच्चा तो पूरे दिन भर रोता ही रहता है, एकदम कोयल जैसी बातें नहीं बोलता। इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, चिढ़ाते मतलब परेशान करना, टीज करना। तो कक्कू के भी जो दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, वो सभी इसको चिढ़ाते हैं कि तुम्हारा नाम तो कक्कू है, लेकिन तुम कक्कू जैसे बिल्कुल भी नहीं हो। इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, कहते इसको सक्कू। सक्कू मतलब जो हमेशा रोता रहता है। और जब बच्चे बहुत देर तक रोते हैं, उनकी आवाज़ कैसी आती है? हम्म, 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 ऐसे सिसकियाँ लेके रोते हैं ना बच्चे, इसीलिए उसी को कहते हैं सक्कू, मतलब जो सिसकियाँ लेके रोता है। इसीलिए हम इसे चिढ़ाते, कहते इसको सक्कू। नाम है उसका कक्कू। कोयल माने मिश्री जैसी मीठी जिसकी बोली। मिश्री के दाने तो आपने देखे ही होंगे, हमारे घर में होते हैं, हम पूजा घर में भी यूज़ करते हैं, जो एकदम चीनी की तरह खाने में मीठी मीठी होती है। कोयल की आवाज़ भी सुनने में एकदम मिश्री जैसी मीठी लगती है, मतलब जिसकी आवाज़ सुनने में बहुत अच्छी लगे। लेकिन कक्कू क्या करता है? यह तो जाता भड़क। भड़क का मतलब गुस्सा हो जाना, इरिटेट हो जाना। कक्कू हमेशा भड़क जाता है, बहुत जल्दी ही गुस्सा हो जाता है। करो जब इससे तनिक ठिठोली। तनिक का मतलब थोड़ा सा भी, और ठिठोली का मतलब है हंसी मजाक करना। मतलब कक्कू के साथ कोई भी थोड़ा सा भी हंसी मजाक कर ले तो कक्कू भड़क जाता है, मतलब उसे गुस्सा आ जाता है। उसे हंसी मजाक करना, ठिठोली करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और जिस बच्चे को बिल्कुल भी हंसी मजाक करना या फिर ठिठोली करना अच्छा नहीं लगता, उसे क्या बोलते हैं बाकी बच्चे? इसीलिए तो कभी-कभी हम कहते इसको भक्कू। भक्कू मतलब जो बहुत जल्दी भड़क जाता है, जैसे कि हमारा कक्कू, वो हमेशा भड़क जाता है, उसे कोई भी बात बोलो उसे कोई भी बात पसंद नहीं आती, बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता है और हमेशा गुस्से में ही रहता है। नाम है उसका कक्कू। कक्कू वो जो गाना गाए। जैसे हमने देखा कोयल कितना मीठा गाती है, उसका गाना हम सबको बहुत अच्छा लगता है। लेकिन हमारा लड़का कक्कू कैसा है? बात बात में जो चिढ़ जाए। लेकिन कक्कू तो हर बात पे इरिटेट हो जाता है, गुस्सा हो जाता है, चिढ़ जाता है, उसे कोई भी बात अच्छी नहीं लगती। और कक्कू कैसा मुंह बना के रखता है? रहता मुंह जो सदा फुलाए। फुलाने का मतलब जब भी हमें कोई भी चीज़ अच्छी नहीं लगती, हम अपना फेस कैसे बनाते हैं, हमारा एक्सप्रेशन एकदम गुस्से वाला होता है। और बच्चे जब गुस्से में होते हैं तो ऐसा लगता है उनके गाल फूले फूले हैं। कक्कू के गाल भी ऐसे ही फूले फूले ही रहते हैं हमेशा। रहता मुंह जो सदा फुलाए। उसके बाद गाना जिसको जरा ना आए। कोयल तो बहुत मीठा गाती है, लेकिन कक्कू को बिल्कुल भी गाना गाना नहीं आता कोयल की तरह। इसीलिए हम बोल रहे हैं कि गाना जिसको जरा ना आए। ऐसे झगड़ालू को अब से, झगड़ालू मतलब जो हमेशा झगड़ा करता रहता है, जैसे कि हमारा कक्कू जो हमेशा झगड़े के मूड में ही रहता है, हमेशा अपने दोस्तों के साथ झगड़ा करता रहता है। ऐसे झगड़ालू को अब से क्यों ना कहे हम झक्कू। झक्कू भी बच्चों को चिढ़ाने के लिए उसके दोस्त बोलते हैं झक्कू। नाम है उसका कक्कू। तो इस प्यारी सी कविता के कवि का नाम क्या है? श्री रमेश चंद्र शाह। चलिए अब देखते हैं इस कविता में आए हुए कुछ तुक वाले शब्द। तुक वाले शब्द यानी कि राइमिंग वर्ड्स, जो सुनने में बिल्कुल एक जैसे लगते हैं। जैसे कक्कू के राइमिंग वर्ड्स यानी कि तुक वाले शब्द होंगे सक्कू, भक्कू और झक्कू। होता का तुक वाला शब्द है रोता। गाय का तुक वाला शब्द है जाए, आए, फुलाए। और बोली का तुक वाला शब्द है ठिठोली। तुक वाले शब्द पहचानने का एक बहुत ही सरल तरीका ये है कि लास्ट का जो वर्ड होता है वो सेम होता है, तभी तो वो सुनने में एक जैसा लगता है। जैसे यहाँ पे ता ता, ए ए, ली ली, कु कु। चलिए अब देखते हैं पाठ के प्रश्न उत्तर। तुम अपना नाम लिखो और बताओ कि तुम्हारे नाम का क्या मतलब है। आप अपने माता-पिता से पूछ के अपने नाम का अर्थ लिखिए। उसके बाद तुम्हें लोग और किन-किन नामों से बुलाते हैं।
जैसे कुछ प्यार वाले नाम होते हैं, जैसे हमारे मम्मी पापा, चाचा चाची और हमारे बाकी रिलेटिव्स हमें बुलाते हैं। तुम्हारे चिढ़ाने वाले नाम कैसे हैं? जैसे कि हमारे क्लासमेट्स कभी-कभी हमें सताने के लिए हमें कुछ नामों से चिढ़ाते हैं, उनके नाम लिखिए। और उसके बाद आपके दोस्तों के दिए हुए नाम जो आपके बेस्ट फ्रेंड्स आपको बुलाते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी बच्चे का नाम तन्वी है तो उस बच्चे को प्यार से लोग क्या बुलाएंगे? जैसे तनु, तन्नू या फिर तवी बुलाएंगे। चिढ़ाने के लिए उसे कोई भी टंकी या फिर तंबू बोल सकता है, क्योंकि ये तन्वी से मिलता जुलता है। और दोस्तों के दिए हुए कैसे नाम होंगे? तन्नू, तन्वू, ऐसे शॉर्ट फॉर्म वाले नाम होंगे। चलो अब सोचो और लिखो कि किसी किसी को नीचे दिए गए नामों से क्यों बुलाया जाता होगा। किसी को गप्पू नाम से क्यों बुलाते होंगे? क्योंकि शायद वो बहुत बकबक करता है, बहुत बोलने वाला होता है, बहुत गप्पे लगाता है, जो नॉन स्टॉप बोलता ही रहता है, जो बहुत गप्पे लगाता है अपने दोस्तों के साथ, उसे हम गप्पू बोलेंगे। किसी को भोली क्यों कहा जाता होगा? भोली का मतलब है जो बहुत सीधी सादी हो, चुप रहती हो। तो जो लड़की बहुत ही सीधी सादी होगी उसे शायद सभी भोली बोलेंगे। किसी को छुटकी क्यों बोलेंगे? शायद वो बहुत छोटी सी होगी, शायद वो घर में सबसे छोटी होगी, इसीलिए सभी उसे छुटकी बुलाते होंगे। किसी को गोलू क्यों बोला जाता होगा? गोलू मतलब गोल गोल, तो शायद वो बच्चा बहुत गोल मटोल बच्चा होगा, एकदम गोल मटोल, और इसीलिए लोग उसे गोलू बुलाते होंगे। अब बताओ तुम्हारा कौन सा दोस्त, कौन सी सहेली भक्कू है, झक्कू है या फिर गप्पू है? मतलब तो आपको पता चल ही गया। भक्कू मतलब जो बहुत जल्दी भड़क जाता है, झक्कू मतलब जो बहुत झगड़ा करता है, और गप्पू मतलब जो बहुत गप्पे लगाता है, बहुत बातें करता है। तो आप भी अपने फ्रेंड्स के नाम इस जगह पे लिख सकते हो, जो बहुत ही जल्दी भड़क जाता है, जो बहुत झगड़ा करता है और जो बहुत गप्पे लगाता है। अब चलिए आपको अपनी कविता बनानी है। कक्कू वो जो सदा हंसाए, रोना उसे जरा न। जब भी हम कविता बनाते हैं तो कोशिश करते हैं कि वो राइम के साथ हो। मतलब यहाँ पे अगर लास्ट में हंसाए है, ए है, तो हंसाए का कोई तुक वाला शब्द ही हमें यहाँ पे लिखना है, तभी वो सुनने में राइमिंग करेगा और अच्छा लगेगा। तो फिर हम लिखेंगे रोना उसे जरा न आए। उसके बाद चिड़िया के संग गाना, क्या लिखेंगे? गाए। संग मोर के नाचे गाए, इसीलिए तो कभी-कभी हम कहते उसको मिट्ठू। ऐसे लिख सकते हैं ना। या फिर आपके मन में भी कोई और अगर शब्द आते हों जो राइमिंग होते हो, आप उन शब्दों को भी लिख सकते हैं। चलिए अब बताइए कि हमारा छोटा सा लड़का कक्कू कोयल जैसा क्यों नहीं है? कोयल बहुत मीठा गाती है, जिसकी आवाज़ सुनकर सब खुश हो जाते हैं, लेकिन कक्कू इसके विपरीत है। विपरीत मतलब एकदम उल्टा।
वो ना तो गाना गाता है, ना खुश रहता है और बात बात पर चिढ़ जाता है, इरिटेट हो जाता है, गुस्सा हो जाता है। लोग उसके साथ खुश नहीं रह पाते, इसीलिए कक्कू कोयल जैसा नहीं है। चलिए अब एक रचनात्मक लेखन करते हैं। कोयल के बारे में पांच वाक्य लिखिए। कोयल काले रंग की होती है और उसकी आंखें लाल होती हैं, जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में एक फोटो देखी। उसके बाद कोयल बहुत मीठा गाना गाती है। कोयल पता है क्या खाती है? कीड़े मकोड़े खाती है। और क्या आपको ये पता है कि कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती, कोयल अपना नेस्ट नहीं बनाती, वो कौवे के घोंसले में अपना अंडा देती है। कौवे भी ब्लैक कलर के होते हैं, काले रंग के होते हैं, इसीलिए कोयल कौवे के घोंसले में अपना अंडा देती है। शुरू में तो अंडे सब सफेद रंग के होते हैं और जब उनमें से छोटे-छोटे बच्चे निकलते हैं वो काले रंग के ही निकलते हैं, तो कौवे को लगता है ये तो मेरे ही बच्चे हैं। लेकिन जब वो बड़े हो जाते हैं तब कौवे को पता चलता है कि ये तो कोयल के बच्चे हैं। लेकिन तब तक वो बच्चे इतने बड़े हो जाते हैं कि उनके पंख विकसित हो जाते हैं और वो उड़ जाते हैं। चलो अब हम नाम की रेलगाड़ी बनाते हैं। पांच-पांच बच्चों की टोली बनाइए, मतलब पांच बच्चों का एक-एक ग्रुप बनाते हैं। उसके बाद अपने अपनी टोलियों, टोली का मतलब है ग्रुप, मतलब अपने अपने ग्रुप के बच्चों के नाम रेलगाड़ी के डब्बों में लिखिए। जैसे मैंने नाम लिए हैं राजू, अंजू, मेनका, खुशी और नेहा। अब आपको वर्णमाला याद है ना? चलो इन नामों को वर्णमाला के हिसाब से क्रम में लगाते हैं। मतलब जो नाम का पहला अक्षर वर्णमाला में सबसे आगे आता है वो हम लिखेंगे सबसे पहले, उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड, ऐसे ऐसे करके। तो सबसे पहले अ, अ एक स्वर है, अंग से अंगूर, इसीलिए अंजू सबसे पहले आएगी। उसके बाद कौन आएगा? ख, क्योंकि ख एकदम क के बाद आता है, ये दूसरा व्यंजन होता है, इसीलिए खुशी सेकंड नंबर पे आएगी। वैसे ही थर्ड नंबर पे नेहा, त थ द ध न, यहाँ पे न से नेहा। चौथे नंबर पे मेनका, न के नीचे मेनका, प फ ब भ म, न के बाद में आता है। और अंत में है राजू, क्योंकि म के बाद य र, र सबसे आखिरी में है। इसे हम कहते हैं वर्णमाला क्रम से सजाना। और यहीं पे हम अपने अध्याय व्याख्या यानी कि चैप्टर एक्सप्लेनेशन को खत्म करते हैं। तो फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी वर्कबुक सोल्यूशन के साथ। Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel.